Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
और मोहित मल्होत्रा बड़ी खबर दे रहे हैं। पंजाब के नवा शहर के रहने वाले एक आदमी पर कनाडा में अपनी बीवी और सास की हत्या का आरोप लगा है। अभी तक की मिली जानकारी के मुताबिक कनाडा की पुलिस ने आदमी को हिरासत में ले लिया है। मोहित हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। मोहित, क्या बात निकल कर आ रही है सामने, क्यों ये हत्याएं की गई?
देखिए, अब तक इस पूरे मामले में घरेलू कलह ही वजह लग रहा है और ये जो व्यक्ति था इस बात से नाराज था कि उसकी सास भी वहीं कनाडा में आकर उसके घर में रह रही है और अक्सर उसका अपनी पत्नी के साथ झगड़ा होता था और उसकी सास जो कि पंजाब से जाकर वहां रह रही थी वो अपनी बेटी का साथ देती थी। इसी बात को लेकर विवाद हुआ है। ये शुक्रवार की घटना है और विवाद इतना बड़ा कि इस व्यक्ति ने एक तेजधार हथियार से पहले अपनी बीवी का कत्ल किया, उसके बाद बीच बचाव कर रही अपनी सास की भी हत्या कर दी है। नवा शहर के एक गांव के सरपंच की एक बहन थी, इसी वजह से उस गांव में काफी ज्यादा इस वक्त गम का माहौल बना हुआ है और कुछ लोग गए हैं कनाडा पूरे हालात को जानने के लिए और एक छोटा बच्चा भी वहां पर था जिसने इस पूरी घटना को अपनी आंखों से देखा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया मोहित आपका। तो वहीं मध्य प्रदेश के श्योपुर में आदि guru shankaracharya की एकात्म यात्रा के दौरान हंगामा हो गया। यात्रा में शामिल युवकों के बीच कहासुनी के बाद हंगामा हो गया। मामला शांत कराने के लिए पुलिस ने युवकों को यात्रा से खदेड़ दिया। और मनोज हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। मनोज, जैसा कि बात सामने आई थी कि जेब कतरों का जो मुद्दा उठा था, तो क्या वो जेब कतरे पकड़े गए? पता चला कि क्या बात रही जिसके बाद ये हंगामा मचा?
जेब कतरों को पकड़ लिया गया था क्योंकि शुरुआत इसी बात से हुई थी और 8 लोगों के जेब काटे गए थे जिन्होंने शिकायत की। जब उन्होंने रंगे हाथों पकड़ा कि एक जेब कतरा जेब काट रहा है और एक आत्मा की यात्रा में जो भीड़ जमा हुई है उसका फायदा लेने की कोशिश कर रहा है, तो उसे लोगों ने पकड़ा, उसी की वजह से हंगामा हुआ। उसके बाद पुलिस को सौंप दिया गया।
बहुत बहुत शुक्रिया मनोज आपका। मध्य प्रदेश के खरगोन में एक आदमी लकड़ी की सीढ़ी पर चढ़कर दीवार पर कुछ लिखने लगा। यहां कॉलेज के ऑडिटोरियम हॉल पर भारत माता का नाम लिखने को लेकर बवाल मच गया।
और एबीवीपी और एनएसयूआई के लोग आमने सामने आ गए। पूरा बवाल तब शुरू हुआ जब एबीवीपी से जुड़े कुछ लोगों ने कॉलेज के ऑडिटोरियम हॉल पर भारत माता सभागृह लिख दिया और उसके बाद बाकायदा पूजा की। इतना ही नहीं, इन लोगों ने भारत माता की जय और विधान परिषद के राजनीतिक नारे एक साथ लगाए।
भारत माता की जय।
कुछ समय पूर्व विद्यार्थी परिषद ने कॉलेज प्रिंसिपल से मांग की थी कि अभी नवनिर्मित सभागृह का नाम भारत माता सभागृह रखा जाए, जिसके चलते उन्होंने उस मांग को मान भी लिया था, परंतु कुछ अगले ही दिन उस तख्ती को निकाल कर फेंक दिया उन्होंने किसी के विरोध में आने के कारण।
ऑडिटोरियम हॉल पर भारत माता का नाम लिखने और एबीवीपी के छात्रों के भारत माता की पूजा करने पर बवाल मच गया।
एबीवीपी की नारेबाजी और पूजा के बाद एनएसयूआई भी भारत माता के लिए अपनी श्रद्धा जताने में पीछे नहीं हटे।
और भारत माता की एक बड़ी सी तस्वीर कॉलेज में चिपका दी। इतने से भी मन नहीं भरा तो कॉलेज के अंदर बाकायदा ढोल नगाड़ों के साथ रैली निकाली गई, जिसमें भारत माता के नारे लगाए गए।
भारत माता की जय।
कुछ लोग हमारे पे आरोप लगा रहे थे कि कोई भारत माता का विरोध कर रहा है, तो इसको लेकर हमने भारत माता की आरती भी की और भारत माता की रैली भी निकाली और चित्र भी यहाँ लगाया कॉलेज में।
जिस तरह से दो छात्र संगठन भारत माता के नाम पर शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं, आने वाले दिनों में भारत माता के नाम पर और राजनीति हो, इससे इनकार नहीं किया जा सकता।
मध्य प्रदेश के मंडला के मवई इलाके के लोग आजकल दहशत में जी रहे हैं, क्योंकि एक बाघिन अपने दो शावकों को के साथ रिहायशी इलाके में घुस आई है।
और वन विभाग की टीम बाघ को पकड़ने के लिए खाक छान रही है। वन विभाग के कर्मचारी लगातार बाघ की तलाश में जुटे हुए हैं और इसके लिए जंगल में खोजबीन जारी है। लोगों को अकेले जंगल में नहीं जाने की सलाह दी जा रही है। गांव में बाघ के घुसने की खबर के बाद लोगों में दहशत है और गांव में सन्नाटा पसरा हुआ है।
अपने स्टाफ को सतर्क किया हूँ कि उस पर खास निगरानी रखी जाए, किसी प्रकार का कोई हादसा ना हो और गांव वालों को भी इसकी सूचना मतलब दे कि वो जंगल में जब जाए तो ऐसा कुछ हो तो वो अपने आप को सुरक्षित रखे, समूह में जाए।
3 दिन पहले ही बाघ ने गांव में घुसकर एक बछड़े का शिकार किया था, जिसके बाद लोगों का डर और बढ़ गया है। वन विभाग के मुताबिक बाघ अपने शावकों की सुरक्षा के लिए जगह ढूंढ रहा है, ऐसे में वो और खतरनाक हो सकता है। वन विभाग के अधिकारियों का दावा है कि जल्द ही बाघ को खोजकर वापस जंगल में भेज दिया जाएगा।
और वहीं दिल्ली के गोविंदपुरी में लोहड़ी की शाम कुछ बदमाशों ने एक युवक की हत्या कर दी। घटना के वक्त युवक गोविंदपुरी के मंकी पार्क में एक लड़की से मिलने आया था, तभी 3-4 बदमाश वहां पर लड़की का मोबाइल और पर्स छीनने की कोशिश करने लगे। युवक ने जब इसका विरोध किया तो बदमाशों ने चाकू से उस पर हमला कर दिया। हमले में घायल युवक को अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उसकी मौत हो गई। फिलहाल पुलिस हत्या को अंजाम देने वाले बदमाशों की तलाश कर रही है।
हमने अपनी तरफ से जब असेस किया पेशेंट को तो हमने पाया कि उनको किसी ने स्टैब इंजरी, मतलब मल्टीपल वुंड नहीं है पर एक स्टैब इंजरी है जो चेस्ट में है, जिसका सोर्स हमें नहीं पता क्या हो सकता है, मे बी नाइफ हो सकता है और नो सस्पेंस है। और हमने जब उसको वहाँ अपने हॉस्पिटल के अंदर देखा, उसको एसेस किया तो we found that कि वो ऑलरेडी डेड हो चुका था।
और दीपक हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। दीपक, जो सीसीटीवी फुटेज पुलिस ने अपने कब्जे में ली है, उससे कुछ चीजें बाहर निकल कर आई हैं?
देखिए, आसपास का जो इलाका है वो सीसीटीवी फुटेज जिन लोगों के पास है उनको खंगाला गया है। वहीं कई टुकड़ियां जो है, टीम जो है वो उन लोगों को देख रही है जो उस समय शाम के वक्त उस पार्क के आसपास युवक जो मंडराते हैं उनकी निशाने की तफ्तीश करी जा रही है। वहीं दूसरी तरफ जिस तरह का हमला हुआ है, जिस तरह से लूटपाट की बात सामने आई है, तो उसके बाद जो पुराना रिकॉर्ड है, कुछ थाने में रिकॉर्ड होता है, जो स्थानीय लोकल चोर चक्के या इस तरह के जेब तराश रहते हैं, उनकी टीम खंगाली जा रही है। तो कुल मिला के पुलिस की टीमें लगी हुई है। उनका ये कहना है कि वारदात रॉबरी को लेकर हुई थी, तो रॉबरी के जितने भी फैक्ट्स होंगे उन सबको क्लियर करके आरोपियों की धरपकड़ के लिए तेजी की जा रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया दीपक आपका। और एक और बड़ी खबर दिल्ली से, जहां एक नाबालिग नौकरानी से मारपीट के आरोप में पुलिस ने एक महिला डेंटिस्ट को गिरफ्तार किया है। आरोप है कि महिला डेंटिस्ट नाबालिग नौकरानी को बुरी तरह से पीटती थी। इतना ही नहीं, आरोपी महिला पर नौकरानी को प्रेस से जलाने का भी आरोप है। दिल्ली महिला आयोग की हेल्पलाइन पर एक कॉल आई, जिसके बाद पुलिस ने 14 साल की बच्ची को आजाद करवाया। तो उसके साथ जो दरिंदगी हुई थी ये बात तब सामने आई। 14 साल की बच्ची झारखंड की रहने वाली है और किसी प्लेसमेंट एजेंसी ने उसे महिला डेंटिस्ट के घर पर काम पर रखवाया था। मुंबई में 7 लोगों को ले जा रहा एक हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। हेलीकॉप्टर में ओएनजीसी के 5 कर्मचारी और 2 पायलट सवार थे। कोस्ट गार्ड ने हेलीकॉप्टर में सवार 7 में से 6 लोगों के शव बरामद कर लिए हैं। बरामद किए गए 6 शवों में 4 की पहचान भी कर ली गई है। अभी तक मिली जानकारी के मुताबिक यह हेलीकॉप्टर शनिवार सुबह 10:20 पर उड़ा था और इसका संपर्क एटीएस से 10:35 पर टूट गया। इस हेलीकॉप्टर को 10:58 पर ओएनजीसी के उत्तरी क्षेत्र में उतरना था, लेकिन उससे पहले ये समुद्र में गिरकर क्रैश हो गया। और हमारे सहयोगी फोन लाइन पर मौजूद हैं। अभी की क्या ताजा अपडेट है, क्या तलाशी अभियान जारी है अभी भी?
फराह, देखिए, इस पूरे हादसे में नेवी और कोस्ट गार्ड को 6 बॉडीज मिल चुकी हैं, जिनमें से 5 बॉडीज जो है वो डिप्टी जनरल मैनेजर ONGC के हैं। पांचों शवों को वहां से निकालकर अभी मुंबई के सरकारी अस्पताल में भेजा गया है। पोस्टमार्टम उनका हो चुका है और आज जो भी बॉडीज हैं उनके परिजनों को दे दी जाएगी। लेकिन इस पूरे मामले में एक पायलट अभी भी लापता है, उसकी खोज नेवी और कोस्ट गार्ड कर रहे हैं। और बताया जा रहा है कि जो सुबह से ही नेवी और कोस्ट गार्ड के जहाज और शिप हैं वो समुद्र में जहां पर ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था वहां पर छानबीन की जा रही है। अब इस पूरे मामले में डीजीसीए के साथ साथ पवन हंस की जो टीम है, ONGC की जो टीम है, वो तफ्तीश कर रहे हैं कि आखिरकार जो चॉपर है वो क्रैश किस वजह से हुआ। फराह।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया विवेक आपका। तो उधर पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में पाकिस्तान के खिलाफ ट्रेड यूनियन ने जोरदार प्रदर्शन किया। व्यापारियों ने पीओके में बिजली की कमी को लेकर प्रदर्शन किया और व्यापारियों ने सड़कों पर टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन किया।
संदीप हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। संदीप, पूरा क्या मामला है ये तफ्तीश से बताएं।
देखिए, पीओके में जिस तरह से वहाँ पे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं और वहाँ पे जो है तकरीबन काफ़ी 1500 मेगावाट तक की बिजली बनती है, लेकिन वहाँ के जो लोकल लोग हैं वहाँ उनको जो है बिजली प्रोवाइड नहीं की जाती है। 4 से 12 घंटे तक की बिजली जो है वो वहाँ काटी जा रही है, जिसकी वजह से जो ट्रेडर्स हैं वो खासा नाराज हैं। इसीलिए नीलम वैली रोड को जो है पूरी तरीके से जैम किया गया है और जो है सरकार के अगेंस्ट जो है नारेबाजी की जा रही है, क्योंकि उनको बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। और यही वजह है कि पीओके में इस तरीके के प्रदर्शन आए दिन होते रहे हैं। अब अभी मुजफ्फराबाद में है, इससे पहले भी जो है लगातार प्रोटेस्ट जो है वहाँ के जो जिसे पाकिस्तानी आज़ाद कश्मीर कहते हैं और उसमें जो है जो उनके प्रधानमंत्री है उसके खिलाफ जो है लगातार प्रोटेस्ट भी होते रहे हैं। PMLN जब से सत्ता में आई है तब से पीओके में जो लोग हैं, वहाँ जो बाशिंदे हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उनको जो है लगातार जो है उनका दमन किया गया है। वहाँ की सरकार, ISI और आर्मी जो है लगातार पीओके में रहने वाले लोगों के साथ जो है वो गलत व्यवहार करती रहे। और यही वजह है कि वहाँ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट होने के बावजूद, 1500 मेगावाट होने के बावजूद मात्र 400 मेगावाट बिजली की जो है खपत जो उनकी फैसिलिटी नहीं दे पा रहे हैं, तो इससे नाराज हैं ट्रेडर्स।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया संदीप आपका। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजों की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद विवाद निपटाने के लिए बार काउंसिल ऑफ इंडिया आगे आया है। बार काउंसिल ने 7 सदस्यों का एक प्रतिनिधिमंडल बनाया जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले जजों से मुलाकात करेगा। बार काउंसिल का प्रतिनिधिमंडल मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा और सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जजों से भी मुलाकात करेगा। बार काउंसिल का कहना है कि वो जल्द इस मामले को सुलझा लेने की अपील कर रहे हैं। इसी बीच जस्टिस जोसेफ कुरियन ने कहा कि ये न्यायपालिका का आंतरिक मामला है और इसमें किसी बाहरी की पड़ने की जरूरत नहीं।
हमारा प्रयास होगा कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया के इंटरफियरेंस से और इन्वॉल्वमेंट से अगर इस मसले का कोई हल निकल जाता है तो वो हमारे लिए सौभाग्य की बात होगी, जुडिशरी के लिए अच्छी बात होगी। तो उसमें हम ये निर्णय लेने जा रहे हैं कि एक हमारा 7 मेंबर डेलीगेशन कल बाकी के 23 जजेस से मिलेगा। उसके बाद हम सीनियर जजेस से और ऑनरेबल CJI से भी मिलेंगे। और हमारा ये प्रयास होगा कि अगर किसी ढंग का कोई मतभेद है, उनमें कोई डिफरेंसेज है, तो उसको आपस में मिल बैठ के निपटा लें।
जो सीनियर मोस्ट जो चार जज मुख्य न्यायाधीश के खिलाफ जो है मीडिया में सामने आए, उसके बाद आपको लगता है कि आम जनता जिसका जुडिशरी पर काफ़ी विश्वास होता है, उसको लेकर कहीं न कहीं उनके मन में एक शक पैदा होगा।
नहीं, देखिए, अब इसको तो आप मीडिया के लोग हैं, आप लोग बड़े मजबूत लोग हैं, आप कैसे इसको जनता तक पहुंचाते हैं वो अलग बात है।